अरुन पिल्लई हैं कोई उनको धमकियां दी गई, टॉर्चर किया गया, उन्होंने अपना बयान वापस ले लिया अगले दिन उस दिन तो उनसे कुछ लिखवा लिया, कहीं साइन करा लिया, लेकिन उसके दो-चार दिन बाद उन्होंने कोट में बयान दिया भूशन, बेलगवी से टॉर्चर करके, ये पांच नाम तो मेरे पास ही हैं, पता नहीं है, ऐसे कितने लोग हैं जिन लोगों को टॉर्चर करकरके बयान लिये गए, ये हो क्या राए, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, जितने लोगों को ये बुला रहे हैं सब को मारते हैं पीटते हैं टॉर्चर करते हैं एक ऐसा व्यक्ति है जिसे एक कमरे में उस व्यक्ति को बिठा रखा था दूसरे कमरे में उसकी वाइफ को और उसके पिता जी को बिठा लिया और उसको बोलते हैं कि या तो इस कागस पर साइन कर दे नहीं तो तेरी पत्नी को और तेरे पिता जी को भी जेल भीज रहे हैं, यह चल क्या रहा है, मैं प्रधान मंत्री जी से पूछना चाता हूँ, यह चल क्या रहा है, जहां कोई घोटाला नहीं हुआ, वहाँ पे कोशिश की जा रही है, जबरदस्ती करके लोगों से, जबरदस्ती करके, मार के, पीट के धंकियां देखे बयान लिखाने की एक व्यक्ति उससे कहा गया कि कल देखते हैं तेरी बेटी उसके दो जवान बेटीय आए कल देखते हैं तेरी बेटी क 1700 कैसे पहुचती है यह जाँच चल रहे है इन लोगों के एक व्यक्ति है उसके वकील ने कोट में खड़े होके कहा कि हमारे मुख्किल के मेरे मुख्की के उपर दबाव डाला जा रहा है कि दिल्ली के पॉलिटीशन का कोट के अंदर खड़े होके उसने बोला रहा है कि मेरे मुख्किल के उपर दबाव डाला जा रहा है कि आप दिल् करोड रुपय की रिश्वत ली गई और दी गई वो 100 करोड रुपया कहा है एक नया पैसा एक नया पैसा कहा है वो 100 करोड रुपया सब इतनी 400 से ज़्यादा रेड हो चुकी है मनीज सोधिया जी के घर पे रेड हो गई इतने सारे दूसरे लोग वो पैसा मिल है कहां एक नया पैसा नहीं मिला 100 करोड रुपय का ना कोई ज्वेलरी मिली ना कोई मनीज जी के घर पे गद्दे भी फाड दिया इनोंने उनके गाओं भी हो आए उनके बैंक लॉकर भी चानमारे कुछ नहीं मिला 100 करोड में से फिर आरोप लगाया कि 100 करोड रुपया गोवा के चुनाव में इस्तेमाल हुआ जी गोवा के हमारे जितने वेंडर्स थे जनसे हमने काम कराए था साजे वेंडर्स पर रिडमार चुकी हें लोग सारे वेंडर्स को इन गिरफतार करकर के स्टेटमेंट ले चुके वहां कुछ नहीं मिला सारी पेमेंट चेक से होई है हमारी सारा हिसाब किताब एलेक्शन कमिशट को दिया और वहां भी कुछ नहीं मिला गोवा चुनाव के अंदर निको देला नहीं मिला तो पैसा गया गा अगर रिश्वत ली तो पैसा गया गा अरे पैसा तो तब मिलेगा ना जब रिश्वत ली गई होगी और रिश्वत दी गई होगी आज मैं इस प्रेस कॉंफरेंस में कह रहा हूँ कि 17 सितंबर को शाम को 7 बजे मैंने नरेंदर मोधी को एक हजार करोड रुपे दिये थे कर लो गिरफतार उनको ऐसे तो कोई भी इस देश में खड़ा होगे कुछ भी कह देगा मैं कह रहा हूँ कि नरेंदर मोधी को 17 सितंबर की शाम को 7 बजे मैंने 1000 करोड रुपे दिये थे गिरफतार करोगे इस में सिस पे नरेंदर मोधी को भी मेरे पास कुछ सबूत तो कहने का कोई तो मैं कहूंगा भी मेरे पास ये सबूत है मैंने दिये थे ऐसे ही कोई कुछ भी खड़ा होके क्या देगा और गिरफ्तार कर लो कि 100 करोड रुपे दिये 100 करोड रुपे दिये गोवा चुना अरे कहां है सबूद कोई सबूद नहीं है यह पॉलिसी इतनी शांदार पॉलिसी थी ट्रांस्पेरेंट पॉलिसी थी जो भरष्टाचार खतम कर देती पूरे के पूरे शराब सेक्टर में यह इस बात से थाबित होता है कि ये policy जब पंजाब में लागू की गई, पूरी copy-paste policy है, जब पंजाब में लागू की गई, तो इस policy से 50% revenue वो एक साल के अंदर बढ़ गया, 50% revenue, दिली के अंदर इन्होंने लागू करने दी, पंजाब के अंदर इनकी चली नहीं, क्योंकि पंजाब एक full state है, तो मैं मोधी जी को कहना चाहता हूँ, मोधी जी, अगर केजरी वाल भ्रष्टाचारी है, तो फिर इस दुनिया के अंदर कोई इमानदार नहीं है, मुद्दा भ्रष्टाचार है ही नहीं, मुद्दा भ्रष्टाचार की जाच है ही नहीं, मुद्दा शराब घोटाला है ही नहीं, ऐसा शक्स देश का प्रधान मंत्री जो सर से लेके पैर तक भरष्टाचार के अंदर डूबा हुआ है उसके लिए भरष्टाचार मुद्दा कैसे हो सकता है पिछले मार्च के आखरी हफते के अंदर मैंने इतने सारे असेंबली के अंदर इतने सारे गिनाय थे ब्रष्टाचार जो इन्होंने किया है इतने ब्रष्टाचार गिनाय थे इन्होंने तो मिरे को तब ही कह दिया था उस दिन जिस दिन असेंबली में मैंने स्पीच दी थी शाम को सुन्जय सिंग का मेसेज आया है कि अर्विन जी अगला नंबर आपका है कल सत्यपाल मलिक जी ने एक इंटरव्यू दिया मैं वो सुन रहा था सत्यपाल मलिक जी ने कहा मोधी जी को भरष्टाचार से कोई परहेज नहीं है यह मैं तो नहीं कह रहा हूँ यह तो उनके अपने गवर्णर कह रहे हैं सत्यपाल मलिक जी कौन है सत्यपाल मलिक जी मोधी जी के बहुत खास लोगों में गिने जाते थे उन्हें पहले उन्हों जमू कश्मीर का गवर्णर बनाया फिर उनने गोई का गवर्नर बनाया फिर उनने मिझाले का गवर्नर बनाया उन्होंने कहा कि मेरे जो interaction हुएं मोधी जी के साथ उसमें पता चलाया है कि मोधी जी को भृष्टाचार से किसी तरह का परहिज नहीं है उसी interview में उनने कहा कि इन लोगों के कुछ मुख्यमंत्री हैं जो भष्टाचार करते हैं खूब पैसे कठे करते हैं लेकिन वो सारा पैसा मुख्यमंत्री अपने पास नहीं रखते हैं वो पैसा उपर भेजते हैं और वहां से वो पैसा उनकी दोस्त की कंपनीों के अंदर इन ब्रश्टाचार कर रहा है उसके लिए ब्रश्टाचार मुद्दा हो इनी सकता, उनके लिए ब्रश्टाचार मुद्दा थोड़ी है, तो फिर यह आम आदमी पार्टी के पीछे क्यों पढ़े हैं, पचैतर साल के भारत के इतिहास में किसी एक पार्टी को इतनी बुरी तरह स तो ये लोग टार्गेट कर रहे हैं, नमबर तू को गिरफ्तार कर लिया, नमबर थ्री को गिरफ्तार कर लिया, और उनको गिरफ्तार करने का तो मकसद इनका यही था कि मेरे मेरी गर्दन तक फोहचना.